भारत के केंदर में मौजूद शहर नागपुर तेजी से भवश्य के लिए तयार हो रहा है। एक रिपोर्ट के अनुसार संत्रा नगरी कहलाने वाला नागपुर दुनिया का सबसे तेजी से बढ़ने वाला पांचवा शहर होगा। इंफ्रास्ट्रक्चर परियोजनाओं पर बड़े निवेश होने के कारण शहर का तीव्र गती से आर्थिक विकास हो रहा है। जो जल्द ही यहां के 30 लाख नागरिकों की जीवन शैली को बतल देगा। लेकिन यह सिर्फ रूप परिवर्तन ही नहीं होगा, किन्तु प्रगती, तक्नीकी विकास और एक नए और आधुनिक भारत का मानक भी सिद्ध होगा। नागपूर को मध्य भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है। सडकों पर लगने वाले ट्राफिक जैम से छुटकारा पाने और सार्वजनिक परिवहन को सुधारने के लिए इस शहर ने अपनी मेट्रो का एक सपना देखा था। ये सपना तब हकीकत में परिवर्तित होने लगा जब भारत के माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र बोधी ने 21 अगस्त 2014 को नागपूर मेट्रो परियोजना का शिला न्यास किया। ये सपना वास्तविकता के और करीब तब पहुँचा जब अपने कार्यारंब से 27 महिनों की अवधी में ही माहा मेट्रो अपने परीक्षण चरण में पहुँच गई। टीम माहा मेट्रो के लिए ये सच मुच एक गौरव शाली पल था। क्यूंकि इस दौरान टीम ने मेट्रो के निर्मान में उत्कृष्टता के कई मानक स्थापित किये। नागपूर मेट्रो का प्रत्येक स्टेशन किसी कलाकृती जैसा है और इसकी विशिष्ट वास्तु शिल्प की परिकल्पना पुरस्कृत अंतर राश्ट्रियस तरके डिजाइनरों ने की है। सीता बर्डी इंटरचेंज स्टेशन पर महा मेट्रो एक विशाल इमारत का निर्मान कर रही है जो इस शेहर को एक आधुनिक पहचान देगी। चालीस मीटर उची स्टेशन की इमारत में 14 मीटर उचे क्राउन अव नागपुर यानि नागपुर के ताज को स्थापित किया जाएगा। जीरो माइल स्टेशन 20 मंजिला होगा और भारत में पहली बार पांचवी मंजिल पर मौजूद प्लाटफॉर्म इसे अतिविशिष्ट बनाते हुए शेहर को एक नई पहचान देगा। हेरिटेज वॉक की बेहिसाब खुबसूरती सब को सम्मोहित करेगी और नगर को गौरवानवित करेगी। ये दो विशिष्ट सन रचनाय नागपुर सेंट्रल बिजनिस डिस्ट्रिक्ट में नई जान फूंकेंगी और मेट्रो सिस्टम के लिए अतरिक्त राजस्वज उटाएंगी। भीड भाडवाले वर्धा और कामती मारगों पर महा मेट्रो आठ किलोमीटर लंबे तीन और चार लेयर वाले मल्टी लेयर्ड ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स कर निर्मान कर रही है जो देश में पहली बार बनाय जा रहे हैं। महा मेट्रो लिटल वुड के नाम से एकानंद दायक नया अबन फॉरिस्ट भी विक्सित कर रही है। इसके अलावा परियतन को बढ़ावा देने और अवकाश के दिनों में राइडर्शिप में व्रिद्धी के लिए अंबाजरी लेक व्यूइंग गैलोरी का भी निर्मान किया जा रहा है। परियोजना तय समय और लागत में पूरी करने, डॉकिमेंटेशन क्वालिटी और एसेट मैनेजमेंट की मुश्किलों को हल करने के लिए महामेट्रो ने 5D BIM टेकनोलोजी पर आधारित देश में अपनी तरह के पहले इंटिग्रेटिड डिजिटल प्राजिक्ट मैनेजमे बनने के लिए 60 प्रतिशत तक नॉन फेर बॉक्स रेविन्यू अर्जित करने की रणनीती महामेट्रो ने बनाई है वास्तविक रूप से महामेट्रो अपनी शुरुवात से पहले ही 140 करोड रुपए की आई अर्जित कर चुकी है अपने बेहतरीन डिजाइन व्यर्थ कारे के खर्च और अकार्य कुशलता पर नियंतरण के कारण कमपनी ने अपनी डी पी आर लागत का लगभग 10 प्रतिशत हिस्सा बचा लिया है एक नायाब कदम उठाते हुए महराश्ट सरकार ने 2016 में नागपुर शहर के लिए टी ओडी अधिसूच ना जारी की जिस से मेट्रो कॉरिडॉर के साथ साथ 500 मीटर के दायरे में FSI दोगनी हो गए इससे हासिल होने वाली अतरिक्त आयकों शहर में बनने वाली संरचनाओं के खर्च को उठाने के लिए समान रूप से मेट्रो वब म्यूनिसिपल कॉर्परेशन में बांटा जाएगा नागपूर मेट्रो के अतियाधुनिक डिब्बो में ज्यादा चौड़े गैंगवे बेहतर व्यू के लिए बड़ी खिर्कियां होगी अपेक्शी माताओं, दिव्यांग, बुजुर्ग और वील्चेर में चलने वाले यात्रियों के लिए प्राथमिक सीटिंग होगी जिसमें ट्रैक्शन भी शामिल है, यात्रियों को एक अत्याधुनिक ओपन लूप कॉन्टैक्टलेस कॉमन मोबिलिटी कार्ट जारी किया जाएगा जिसका इस्तिमाल वो मेट्रो, फीडर बसे, पाकिंग, रीटियल ट्रांसक्शन और यूटिलिटी पेमेंट्स के लिए कर सकेंगे महा मेट्रो ने आम लोगों तक पहुँचने के लिए कई अनोखे और काम्याब सारवजने का भियान चलाए है इसने मेट्रो समवाद, सहयोग और माहिती केंद्रों तथा वाइबरंट सोशल मीडिया के जरीए साढ़ी चार लाख लोगों से भी अधिक के साथ सीधा संपर्क साधा हुआ है पांच हजार से ज्यादा मेट्रो मित्र, वॉलन्टियर के तौर पर नागपुर मेट्रो के लिए काम करने को तयार है दस हजार से ज्यादा नागरिक जिन्होंने नागपुर मेट्रो में जॉय राइड की है उन्होंने पहले ही अपने सपने को साकार होते हुए देखा है आशा है जल्दी ही आपसे ट्रेन में मुलाकात होगी भारत सरकार और महराष्ट्र सरकार के संयुक्त स्वामित्व वाली नागपुर मेट्रो वास्तव में एक अंतर राष्ट्रिय पर्योजना है जिसमें दस से अधिक देशों का योगदान है और इसे जर्मन और फ्रांसीसी विकास बैंकों द्वारा फंड किया जा रहा है उनके और नागपुर के समस्त नाग्रेकों के हम रिदय से आभारी हैं और अब हमारे नागपुर के प्रिय जन नेता और देश को सडक और जल मार्ग से प्रगती की नई उचाईयों पर ले जाने वाले मानिय केंद्रिय मंत्री श्री नितिन जी गड़करी से मैंने वेदिन करती हूं कि वे इस शुब अवसर पर हमारा मार्ग दर्शन करें मानिय केंद्रिय मंत्री भूतल परिवहन राज मार्ग जहाज रानी जल संसाधन नदी विकास गंगा पुनरुथान श्री नितिन जी गड़करी एक बार जोरदार करतल ध्वनी हमारे प्रिय गड़करी जी के लिए मांनिय मुख्य मंतरी देवैंद्र फंडवीजी पालक मंतरी चंदर शेकर बवन खूले अपला आरबन डेपाटमेंटके सेकेटरी और मेट्रो चा कंपनीचे अध्यक्ष अध्यने मिश्राजी अपल्या मेट्रोचे प्रमुक ब्रजेश दिक्षित जी, अपले दूनी खासदार जिल्ला परिशे चार्देक्षा, महापोर, आमदार मंडेडी सगे, और उपस्तित बांदोवान लाने बेहनिद, भी हिंदी मदे बोलतों मझे माज़ा भाषन मिश्रा जिननाई पन सम्झेल सबसे पहले मैं ब्रजेश दिक्षित जी को और उनके टीम को रुधे से बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ, उनका अभिन्दन करता हूँ मेरी रजर में मैं लगातार देख रहा था कि गल्तिया कहां का हुई है, क्यों को पता है कि मैं रात को कंस्ट्रेक्शन का काम कैसा चल रहा है अनिक बार मैं देख चुका हूँ और इसलिए स्वभाई कुरूप से हमारे मेट्रो का काम अत्यनत गुनवत्ता पुर्ण है, कॉस्ट इफेक्टिव है, जो डीपियार बना था उसमें बचत हुई है और उसके साथ साथ क्वालिटी के बारे में कहा जाए कि एक्सेलेंट क्वालिटी है और समय पर काम हुआ है वैसे ब्रिजेश जी जिस डिपार्टमेंट से आते हैं, उस डिपार्टमेंट के बारे में मेरा ओपिनेंट बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है क्यों रेलवे से आते हैं तो सौवहईक रुप से मेरे मन में यह सुशे था कि कैसे काम होगा पर मैं आज निश्चित रुप से कहूंगा कि अभी मैं लखनो था और लखनों से आते समय मैंने वहाँ मैं लखनों मेट्रों का भी स्टेश्यर्ज देखें और कोई उनका भी काम अच्छा एलेंटी ने किया है और जो इनोवेटिव डिजाइंस नाकपूर मेट्रो में है मैं समझता हूँ कि पुरे हिंदुस्तान में किसी मेट्रो में यह नहीं है दूसरी बात ऐसी है कि हमारे बार यहां चर्चा होती रही कि नाकपूर महानगर पालिका मेट्रो को क्यू जगह दे रही है क्योंकि हमारी महानगर पालिका में तो एक समय ऐसे हालत थी कि हम पॉईजन के लिए भी पैसा ने खरी सकते अब इस समय आपने 5% हमको डालने के लिए कहा तो 9000 करोड में से 5% ने 4500 करोड यहां तो 4500 लाख रुपे देने में तक्लिप पर आपको पता नहीं कि मेरे बच्पन से लेकर नाकपूर शेहर में जो सरकारी प्राइम जगह थी जिसके ओपर लोगों ने इंक्रोश्मेंट करके जो मालिक बने थे जो किराय भी नहीं देते थे टैक्स भी नहीं देते थे ऐसी जगह आइडेंटिफाय करके वो नाकपूर मेट्रो को मिली कॉटन मार्केट में साड़े चार एकर जगह पीडेवलुडी की थी मैं मन्तरी था तब से कोड में कोई खुश नहीं कर पाई हमारे जिल्लादिकारी उस समय बहुत अच्छे थे सचीन कुर्वे और मैंने उनको कहा कि यह अपने माल्की की जगह है और इन लोगों को अल्ट बाकणपूर की बहुत प्राइम अच्छे सिजगह है हमारे महानगर पालिका में काम करने वाले और जो लोग अतिकरमन करते हो हमारे दामाद होते हैं कोई भी फार्टी आई तो उनको हम हिला नहीं सकते है पर वो जगह, वो मार्केट हमने मेट्रो को दिये और मेट्रो कम से उसमें आधा महानगर पालिका और आधा मेट्रो का तो वो भी फाइदा मेट्रो को मिलने वाला है तो सावाई कुरुप से ये जो मॉडल है ये बहुत अच्छा है और इसलिए साड़े 300 करोड पर किलो मेटर कैपिटल कॉस्ट होने के कारण ये महानगर पालिका और स्टेट ग करोल उन्हें लखनों मेट्रो के लिए तो मुझे पता रहे थे कि अब 4000 करोल लखनों को दिये पर बाकी जगह पर पैसे कैसे देना मेरे सामने समस्ट है तो स्वाई कुरुप से इसकी कैपिटल कॉस्ट ज्यादा है पर ये काम भी अच्छा और हमने इसके लिए आपके भी स मेट्रो की स्पीड 120 किलमेटर पर अवर है पैसेंजर की 40 किलमेटर एकस्प्रेस की साथ किलमेटर है तो वर्धा मेर लोग रहेकर नाकुर में नोकरी करेंगे बंडारा चंद्रपूर गोंदिया और कल हमारे प्यूश गोईल जी ने और बावन कुले जी ने नागभीड को भी ब्रॉलगेज करके दिया है तो हम लोग नागभीड तक एने उम्रेड कोही होकर नागभीड तक भी हमारी मेट्रो चल पाएगी और आपने उसके लिए शुकृति दी है तो यह टोटल ट्रांसपोर्ट सेक्टर में एक रिवूलुशन होगा हमारे शहर में 200 इलेक्ट्र कि बाइक है वह साइकल भी आई है जो सिंगापुर में है कोई भी लेता है काट दिखाता है लोक खुलता है साइकल चलाता बाहर कई भी डाल देता है दुसरा लोक हो जाती है फिर वह लेता यह सिस्टिम से अब लोगों के लिए बहुत आसान होगा इलेक्ट्रिक बस भी और एक बात मेरे मन में है पर उसकी को भोशना नहीं कर रहा हूं क्योंकि हमने अभी डॉफल मेयर करके जो ऑस्टिलियन कंपणी है जिसका वर्ल्ड में ट्रांसपोर्ट में रोपे केबल कार फाने कुलेल में 65 परसेंट शेयर है उन्होंने हवा में चलने वाली डबल डेकर ब करके जो मेरे डिपार्टमेंट में जो कंपणी है गवर्मेंट की उन्हें उनसे टेकनिकल कोलेबरेशन किया है अब उन्होंने कली उत्तरा खंड में पाच जगह पर ये सिस्टेम लाने का इमुई साइन किया है तो एक कहें कि यहां से लंडन स्ट्रीट को इंगनानाका और वर्दा रोड से जोडने के लिए अगर एक फीडर सिस्टेम करके कोई शुरू हो सकती है तो जरूर इसके उपर हम अध्यन करेंगे ताकि पीपीपी मोड में अगर हो सकता है तो अच्छा है मेट्रों की और एक विश्यस्ता है कि ग्रीन पावर 65% ये भी आ रही है अब महा अगर पाली का 42 मेगावाट 52 कुले जी लगातार ग्रीन पावर के पीछे लगते हैं बहुत फाइदा मेरे घर पर इलेक्ट्रिक का बिल पहले 85,000 रुपे महना आता था इस दिन से हमने सोलर बिठाय अब 5000 रुपे आता है तो मुझे लगता है कि ये सोलर सिस्टिम का उपयो ये सोलर हो और उपर से ज़्यादा पावर तयार होगी तो वह हम बेजने का काम करें तो मुझे लगता है कि ये भी रिवेन्यू का सोर्स निश्ची तुरुप से बनेगा आज हमारे प्रधान मंत्री जी ने जिस प्रोजेक्ट का शिलान नेस किया उसका उद्गाटन भी व एक लाख 25,000 करोड के कारेों का शिलान नेस और शुबारम किया और कल दो ही प्रोजेक्ट है हमारे जो एक लाख 9,000 करोड के है एक दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस हाईवे और द्वारका एक्सप्रेस हाईवे उसका भी कल दुपर तीन बजे भूमी पुजन है और आज ये ये जो 3 टायर, 4 टायर सिस्टम हुई है इसमें स्वाबावी कृप से नैश्नल हाईवे एथूरिटी ने अपने रोड का राइट आफ वे तो मेट्रो को दिया पर ये जो ब्रीज बना गए जो मनिशनगर में अधर ने मुक्यमदर जी के कॉंस्टिन से बनाया और ये 3 टाय ही इसके ऊपर है तो कम से कम एने चाय में ये साथा सो क्रोड रुपए नागपूर मेट्रो को इस कारे के लिए दिये और दोनों के बीच में कॉड़नेशन रहा प्रदानमंत्री बार-बार कहते हैं कि हम लोग साइलो में काम करते हैं और इसलिए एने चाय रोड मिनिस्ट् पहली बार हुई है और इसके लिए देवेंदर जी कह रहे थे कि मुंबए की भी लोग कह रहे कि हमको ऐसे ही चाहिए तो कम जगह में जो कुछ नया इन्वेशन हुआ 20 फ्लोर के स्टेशन्स हुए अब एश्वन स्टेडियम डेवलोप होगा निताजी मार्केट डेवलोप होगा चंटरा मार्केट डीवलोप होगा हवा मार्केट डीवलोप होगा यहां हमारे एयरफॉंड ऑथरिटी की जगह रेडि संके सामने विलों को कोशि़ कर रहे हैं तो केवल Metro नहीं हो रही है इस से मेट्रों के साथ साथ माप रहका टूरिजम डेवलोप हो रहा है नापपुर में अने प्रकार के आध्यचे डेवलप हो रही है जिसे हजारों लोगों को रोजगार मिलने वाला है हमारा तर मानने मुख्यमंत्री जी है कली मैंने फॉरेस्ट मिनिस्टर से बात की कि अंबाजरी के स्टेशन पर फूड मॉल है और आगे जाकर जो फॉरेस्ट का जंगले अंबाजरी को लग कर उसमें वाटर का डेप अच्छी है वहां वाटर ट्रांसपोर्ट वाटर कलब बोट कलब हो और संबालने के लिए हम देंगे और मुक्यमंत्री जी भी आ जाया है वो देंगे तो नाकपूर के इको फ्रेंडली इसमें वो भी बहुत अच्छा प्रोजेक्ट होगा मैं बहुत ही खूश हूँ विशेश रुप से विश्रा जी का हमको सहयोग रही है पर ब्रिजेश जी प्रकार से काम किया नके टीम ने चा काम किया और सभी इंगनेर्स प्रोजेक कंसल्तर रशबसे जादा हमको भाइनास जिनोंने किया हो फ्रांस के लोग भी आ उपस्ती थे हैं गिविंग मैं स्थ थीच्छा थाइंस इस प्रांसे उपस्ट यां स्थीन क्या ओंक ऴी तर जा कुँप्ते हैं, कि आदिए रे स्गार्टेसिति ही कि उ Moż लिएटेसिति रिडिये कि Κजप प्रुटत स्प्रीजिश劲